Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्तियों की, RO ARO की, एपीएस की, एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की, और हम लोग बात करेंगे टीजीटी पीजीटी नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की। तो वीडियो को जल्दी से लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी UPPSC या BPSC की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी फिजिक्स वाला के इस प्लेटफॉर्म पर आकर के अपनी तैयारी पूरी कर सकते हैं। प्रज्ञा दिवस के इस अवसर पर फिजिक्स वाला प्लेटफॉर्म पर एक शानदार ऑफर आया है फाउंडेशन कोर्स के लिए सक्षम थ्री पॉइंट ओ के नाम से, जिसकी फीस बहुत कम रखी गई है, मात्र तीन हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये। इसमें भारत के सर्वश्रेष्ठ शिक्षक आपको पढ़ाएंगे। ये देखिए, आप ओनली आईएएस के सुमित हैं, अलख पांडे हैं, दीपक सिंह सर हैं, बहुत सारे जो टीचर्स हैं आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। आपको लाइव क्लासेस भी मिलेंगी, रिकॉर्डेड वीडियोस भी मिलेंगे, बाइलिंगुअल आपकी पढ़ाई होगी, मंथली मंथन मैगजीन मिलेगी करंट अफेयर की, twenty four seven dedicated doubt clearing session चलता रहेगा, डेली क्लास नोट्स मिलेंगे, पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों का विश्लेषण भी करवाया जाएगा। और यहाँ पर आपको एक छूट भी मिल सकती है नौ सौ निन्यानवे रुपए की अगर आप लोग एक कोड का प्रयोग करेंगे। कोड का नाम है P S C zero zero five. Purchase करते समय आप कोड डालिएगा, वहां पर ऑप्शन आएगा। ये कोर्स आपको मात्र तीन हजार रुपए में मिल जाए। और इसी तरीके का जो कोर्स है वो BPSC के लिए भी लॉन्च हुआ है और ये भी फाउंडेशन कोर्स है जिसकी वैलिडिटी डेढ़ साल है। इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक आपको ये स्टडी मटेरियल मिलेगा। तीन दिन की क्लासेस पूरी तरीके से पहले निःशुल्क है, आप लोग ट्राई करके देख सकते हैं। सारी सारी क्लासेस स्टडी मटेरियल ऐप पर मिलेगा। ऐप के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां पर आप लोग फीस, क्या क्या स्टडी मटेरियल मिलेगा, इसकी वैलिडिटी क्या है, एक जून दो हज़ार तेईस से लिखा है इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौबीस, और कौन कौन से टीचर है, सारी सारी जानकारी आपको इस ऐप पर मिल जाएगी। ऐप की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे हम लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्ती R O A R O A P S L T grade शिक्षक भर्ती की। आज सुबह के ही समाचार पत्रों के माध्यम से यह जानकारी दी गई थी कि पांच माह बीते नहीं हो सका अर्हता का निर्धारण, और इसके बारे में मैंने सुबह के समाचार पत्र में भी बताया था, लेकिन मुझे अभी अभी एक ताजा अपडेट ये मिली है कि जो समकक्ष अर्हता के लिए जो दूसरी कमेटी बनाई थी उसने अपनी रिपोर्ट शासन को दे दी है। यानी फाइनल हो गया कि किस भर्ती में कौन सी योग्यता लगे और किस कोर्स का समकक्ष जो कोर्स है वो कौन सा है, इसके बारे में पूरी रिपोर्ट शासन को दो सौंप दी गई है। और ये कहा जा रहा है कि समकक्ष अर्हता का जो विवाद है वो अब समाप्त हो गया है, कुछ फॉर्मेलिटीज बची हैं, कुछ औपचारिकताएं बची हैं, उसके बाद में ये उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को भेज दिया जाएगा और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग इस इन तीनों भर्तियों के जो विज्ञापन है वो बहुत जल्द जारी करने वाला है। तो अभी एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के बारे में कुछ नहीं कह सकते हैं। और, और मेरी जहां पर बात हुई है तो सूत्रों के हवाले से ये नहीं बताया गया कि एलटी का क्या होगा, ईपीएस का क्या होगा, RO ARO का क्या क्या होगा। जब मैंने पूछा कि एलटी ग्रेड आएगी या नहीं आएगी तो मुझसे ये बताया कि यह हमें आ, हमने जो रिपोर्ट है वो भेज दी है शासन को और उसके बाद में ये लोक सेवा आयोग का काम या अन्य विभागों का काम। तो सबसे पहले जो वैकेंसी आने वाली है आप लोगों की ये RO ARO की, एपीएस की और खंड शिक्षा अधिकारी की। एलटी ग्रेड के बारे में में अस्सी नब्बे प्रतिशत संभावना यही है कि नए आयोग से अब ये शिक्षक भर्ती होगी। चूंकि LT grade Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग की प्राथमिकता में नहीं है, लोक सेवा आयोग की प्राथमिकता में केवल RO ARO vacancy, BEO और एपीएस है, इसलिए इसमें इनका विज्ञापन पहले आएगा, इसमें थोड़ा सा देरी होगी और तब तक आपका संभावना है कि नया शिक्षा सेवा चयन आयोग बनकर के तैयार हो जाएगा और उसके बाद में ये एलटी की जो भर्ती है वो नए आयोग से आ सकती है। हाँ, वो बात अलग है कि अगर शासन से कोई दबाव आया, कोई बात हुई तो इसी लोक सेवा आयोग से भी निकल सकती है, लेकिन आज के डेट में RO ARO APS और खंड शिक्षा अधिकारी ही प्राथमिकता में है। अगर हम लोग बात करें कि RO ARO APS और खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती का जो विज्ञापन है वो कब तक जारी हो, तो चूंकि अभी कुछ औपचारिकताएं बची हैं और संभावना ये है, जानकारी ये दी जा रही है कि हर हाल में जुलाई के महीने में, जुलाई के प्रथम पखवाड़े में इन भर्तियों के जो विज्ञापन है वो निकलना शुरू हो जाएंगे। जी, जो भर्तियां अर्हता के नाम पर रुकी हुई थी, और हो सकता है कि अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो जून के लास्ट में भी इन भर्तियों के जो विज्ञापन है वो निकल सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं टीजीटी पीजीटी शिक्षा सेवा चयन आयोग की सूचना। मैंने कल भी बताया था आप लोगों को इसके बारे में कि विद्यार्थी लखनऊ गए हुए हैं। कल विद्यार्थी अधिकारियों से मिलने की कोशिश की तो कल एमएलसी के चुनाव थे, आप लोगों ने आज के समाचार पत्रों में भी देखा, इसलिए अधिकारियों से मुलाकात नहीं हो पाई और आज का समय दिया गया है, विद्यार्थी डटे हुए हैं। अगर कोई बातचीत होती है अधिकारियों से नए शिक्षा सेवा चयन आयोग टीजीटी पीजीटी में पदों की संख्या को जोड़ने को लेकर के, पोर्टल खोलने को लेकर के, आज हो सकता है कोई जानकारी मिले, और अगर कोई जानकारी मिलेगी तो आज शाम तक मैं अवश्य दूंगा। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर, पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।